स्वागत था आप सभी का आपके अपने चैनल बैंकिंग करियर पर मेरे नाम मुमेस याद हो है दोस्तों IBPS आरभी P.O.N. कलर्क प्री का एक्जाम फिर से होने वाला है और इसको लेकर कि आप में से बहुत सारे कंडिट को जो है बहुत सारे डाउट हो रहा है और डाउट होना लाजमी है, IBPS ने ऐसा कामी कर रहा है कि डाउट होने लगा है बहुत सारे question arise हो रहा है इसको लेकर कि दोस्तों आप सभी को इस वीडियो में आपके जितने सारे doubt है उसको मैं solve करूँगा आपके जितने सारे question है इस वीडियो में जो है आपके solve करने के courses करूँगा क्योंकि आप इसे बहुत सारे candidate जो है पूछ रहा है comment कर रहा है मैं individual जो है सबको reply नहीं कर सकता हूँ इसलिए मैं सोचा आप सभी को एक वीडियो बना करके और अच्छे से आप सभी को समझा दूँ दोस्तों सबसे पहले इस वीडियो को like कर दीजे और अपने channel पर आप पहली बार visit कर रहे हैं तो चैनल को जरूर subscribe कर लिजे दोस्तों सबसे पहले यह जो आपका registration का फिर से विंड़ो ओपन हुआ है उन candidate के लिए है जो candidate 17 2020 से लेकर के 27 2020 के बीच में registration नहीं कर पाये थे या उन candidate जिनका result नहीं आपाय था result के वज़ए से या कोई कारण के वज़ए से registration नहीं कर पाये थे उन candidate के लिए इस ने फिर से registration open किया है अब आप मेंसे जो candidate question पुछ रहे हैं कि sir मैंने form apply किया था और मैंने exam दिया था मेरे exam अच्छा नहीं किया था क्या मैं फिर से जो है form apply कर सकता हूं तो दोस्तों आप form अप्लाई नहीं कर सकते हैं आपने नोटिस निकाल कर दिया उसमें बहुत सारे आपने से कंडियर का एक्जाम छुट गया था तो क्या आप फिर से फॉर्म अपलाई कर सकते हैं दोस्तों उसमें नोटिस आया उसमें दिया है कि 172020 से लेकर के 272020 तक जो केंडेट अपलाई कर चुके हैं वो फिर से अपलाई नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों यह बहुत बरी उनकेंडेट के लिए पारसिलेटी होगा क्योंकि वो फॉर्म अपलाई किये थे COVID-19 के बज़र से नहीं जा पाए और उनका एक्जाम छुट गया या कोई कारण से एक्जाम छुट गया तो वो जो है कैंडेट फॉर्म फिर से अपलाई नहीं कर सकते हैं दोस्तों इसके लिए जो है आप सभी के लिए मैं आवाज जरूर ठाऊंगा आप लोग अपना कंप्लेंड जो है आप पर जाकर के आप जो है कंप्लेंड जो है लौज किजिए और मैं भी इस पर वीडियो बनाऊंगा और यह आई वीपीस को जो है उन कैंडेट को देंगे उनका जो है पता चल गया है कि उनको इंटरफेस की स्टैप का है तो उनको जो है एक्जाम देने में आसानी होगा लेकिन आई वीपीस इसको जो है नर्मलाइशन करेगी लेकिन दोस्तों एक चीज है कंप्रडिशन जो है इससे बढ़ेगा क्योंकि जो कैंडेट अ तो आपका जो है पीओ का जनवरी तक जाएगा इसके इस पर मैं आप सफी के लिए वीडियो बनाने बाला हूं अभी आप लोग जो है अच्छे से प्रिपेशन कीजिए डेडिकेशन के साथ प्रिपेशन कीजिए जो टाइम मिल गया है उसको अच्छे से यूटलाइशन की लिए और करेंट टॉपिक के लिए मैं जो बताया हूं एफेर क्लाउट का पीडिएफ जो है उसको जाकर के आप सस्क्रिप्शन ले लिजिए और उसमें आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है आपको सिप क्या करना है दोस्तों इसमें जो है पॉक्ट पीडिएफ और बैंकि लिए और फर्स कमेंट कॉलूमें लिंक दूं का जाकर के ले लिजिए अपने चानल से आपको 10% डिसकाउंट और वन अब बेस करेंट एफियर बैंकिंग अवरनेस एस्टाहिटी के लिए सोर्सेस है यहां से जरूर पढ़िएगा यहां से आपकी एक्जाम में 100% स्कूर हो और दोस्तों अब तो IBPS के एक्जाम जो है बाकी IBPS RRB को लेकर के नोटीस आई गया IBPS PO का भी ऐसा हो सकता है लेकिन कलर का एक्जाम जो है अपना टाइम पर होगा उसके लिए आप जो है आपका इधर RRB में IBPS RRB PO कलरक में IBPS PO में थोड़ा सभी एक्जाम जो है आपको ल जो है रिजनिंग के लिए ग्रेट टीचर अंकुस लंबा सर यहां पर पढ़ाएंगे इंगलिस के लिए शिवांगी मैम यहां पर पढ़ाएंगी और कॉंड के लिए जो है मनी सर यहां पर दोस्तों अगर आप नए हैं आपको इजिनों से प्रिपेशन कर रहे हैं आपका तो थोड़ा ज्यादा है लेकिन आप जाकर देख लीजेगा आने के प्लेटफोर्म जो है जो है काफी अच्छा जो है कंटेंड देता है और इसमें इंपोर्टेंट है दोस्तों आपको जो है टेन पर्सेंट एक्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा आपको कैरियर 2021 जो है को अच्छे टीचर है तो आप इसको लेकर ले सकते हैं जाकर के 23 अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है डिटेल डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ सेयर कर दीजिए अभी भी आपके कोई डाउट है तो मुझे अच्छे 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 वाल